हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं हिंदी डिक्टेशन 40 सब्द प्रती मिनिट जो की स्टार्ट होता है अब धर्ती पर मानव जाती का बजूत आदमी और औरत दोनों की समान भागीदारी के बिना असंभव है किसी भी देश के विकास के लिये नर और नारी दोनों ही समान रूप से जिम्मेदार है हाला की इसमें कोई संदेह नहीं है की महलाएं पुर्सों से अधिक महत्व रखती हैं हैं फुर्स्टों औरतों के बिना हम मानव जाती की निरंतरता के वारे मैं नहीं सोच सकते क्योंकि वो मानव को जन्म देती हैं इसलिए कन्या सिसु को नहीं मारा जाना चाहिए उन्हें आगे बढ़ाने के लिए सुरक्षा सम्मान और समान अवसर प्रदान किये जाने चाहिए हाला कि महलाएं हत्या और दहेज प्रतारना आदी से अपनी ही बनाई गई सब्यता मैं तीरत हैं फुलिस्टॉप ये कितना शर्मनाक है फुलिस्टॉप बहुत से समझदार लोगों के अनुसार एक सिसू कन्या को अनेक कारणों के लिए बचाया जाना चाहिए जैसे कोई भी लड़की किसी भी छेत्र मैं लड़कों की तुलना मैं कम सक्छम नहीं है। और अपना सर्विस्ट देती है फुलिस्टॉप उननीस्सो एक सट से कन्या की कर्व मैं ही हत्या करवा देना एक गैर कानूनी अपराद है। यही नहीं कॉमा लिंग परिक्छन चुनाव के बाद गर्वपात को रोकने के लिये प्रतीवंधित कर दिया गया है। किसी लड़के से तुलना करें तो यह अवश्य कहा जा सकता है। कि एक लड़की अधिक आज्याकारी, कम हिंसक और अभिमानी होती है। वह अपने परिवार, नौकरी, समाज या देश के लिए ज्यादा जिम्मेदार सावित हो चुकी है। इसके अतिरिक्त माता, पिता और उनके कारियों की अधिक परवा लड़कियों को ही ज्यादा होती है। यही कारण है की सरकार ने लड़कियों को बचाने और सिक्षित करने के लिए बहुत से कदम उठाए गए हैं। फुलिस्टोफ बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ, सरकार की ही एक पहल है। फुलिस्टोफ बिविन सामाजिक संगठनों ने महला इसकूलों में सोचाले के निर्वान से अभियान में मदद की है। फुलिस्टोफ बालिकाओं और महलाओं के खिलाफ हो रहे अपराध भारत के विकास में एक बड़ी बाधा है। फुलिस्टोफ गर्व में ही कन्या की हत्या करना बेहद संगेन जुर्म में से एक है। और सरकार ने अस्पतालों में लिंग निर्धारण कॉमा इसकैन परीक्षण आदी के लिए अल्ट्रा साउंड पर रोप लगादी है। सरकार ने यह कदम इसलिए लिया है ताकि बह लोगों को बता सकें लड़की को जन्म देना किसी वी समाज में अपराद नहीं है। भारत में लड़की लक्ष्मी का रूप मानी जाती है। और यह भगवान का दिया हुआ एक खुपसूरत तो था है। इसलिए एक बेटी से कभी भी नफरत नहीं करने चाहिए। समाज और देश की भलाई इसी में है की हम सब मिलकर लड़कियों को बहुत सारा सम्मान दें और बहुत सारा प्यार दें। तो दोस्तो यदि आपको मेरे चैनल पसंद आया है तो इसे शियर कमेंट और लाइक आप ज़रूर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको उमारी न्यू नोटिकेशन्स लगतार मिलते रहेंगे।